Hi friends, I am Abhishek, welcome to my YouTube channel The Ocean of Shiksha. तो आज हम 1999 से लेकर के 2000 तक के UPSC prelims questions paper discuss करेंगे, जो कि _Indian_National_Movement में डायरेक्ट पूछा गया है। इससे पहले हमने 1995 से लेकर के 1998 तक के क्वेश्चंस को ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है और वो वीडियो अपलोडेड है, आप वो प्लेलिस्ट में जा कर के देख सकते हैं और उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, मैं बता दूं कि इस वीडियो में जो हमारी वीडियो सीरीज है वो किस तरीके से चल रही है। तो जो हमारा संडे का दिन होता है उसमें हम UPSC के जो Prelims में जो ऑल ईयर ऑलरेडी क्वेश्चंस पूछ, क्वेश्चंस पूछे गए हैं इन 27 इयर्स में, जिसमें हम 1995 से लेकर के 2021 तक के क्वेश्चंस को वीकली डिस्कस करते हैं, जो कि हमारा कुछ यूनिट में डिवाइडेड है। जैसे कि अगर हम फर्स्ट यूनिट की बात करते हैं जो कि हमारा हिस्ट्री से रिलेटेड है, और हिस्ट्री में हम कौन-कौन से को-, इसमें अगर जो हमारा सीरीज है कौन-कौन सा सीरीज है, पहला हमारा है एशियंट हिस्ट्री, दूसरा था हमारा मिडिवल हिस्ट्री, तीसरा था मॉडर्न हिस्ट्री और चौथा भी हमारा चल रहा है जो कि है _Indian_National_Movement। एशियंट हमने ऑलरेडी कंप्लीट कर लिया है, मिडिवल भी कंप्लीट कर लिया है और जो हमारा मॉडर्न है वो भी कंप्लीटेड है। तो ये भी आप वीडियो प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं। तो इन 27 ईयर में जो एशियंट हिस्ट्री से जो क्वेश्चंस पूछा गया था, यानी कि 1995 से लेकर के जो 2021 तक जो UPSC ने सिर्फ एशियंट से क्वेश्चंस पूछा था, वो टोटल कितना पूछा था, वन हंड्रेड, सॉरी, 137 क्वेश्चंस पूछे हैं सिर्फ एशियंट से। मिडिवल की बात करते हैं तो मिडिवल में कितने क्वेश्चंस पूछे, 108 क्वेश्चंस सिर्फ मिडिवल हिस्ट्री से इन 27 ईयर में UPSC ने Prelims में पूछा। मॉडर्न की बात करते हैं तो मॉडर्न पूछा गया कितना, 121। और _Indian_National_Movement की बात करते हैं तो 190 क्वेश्चन सिर्फ _Indian_National_Movement में पूछा गया इन 27 इयर्स में। तो यानी कि अगर सिर्फ हम हिस्ट्री की बात करते हैं जो कि हमारा फर्स्ट यूनिट है, उसमें टोटल 556 क्वेश्चन सिर्फ किससे पूछे गए, हिस्ट्री से पूछे गए इन 27 ईयर, यानी कि 1995 से लेकर के 2021 तक में। और हमारा जो अब सेकेंड यूनिट चलेगा, यानी कि जब हमारा फर्स्ट यूनिट कंप्लीट हो जाएगा, उसका जो हमारा सेकेंड यूनिट होगा वो किसका होगा, पॉलिटी का। पॉलिटी में हम कौन-कौन से क्वेश्चन टॉपिक सीरीज डिस्कस करेंगे जिससे UPSC ने क्वेश्चंस पूछा है वो बता देता हूँ। पॉलिटी में जो हम डिस्कस करेंगे, इससे पहले हम इसको इरेज कर लेते हैं। जैसे कि ये देखिए, फर्स्ट यूनिट हमारा क्या था, हिस्ट्री था। हिस्ट्री में चार सीरीज है, एशियंट हिस्ट्री, मिडिवल, मॉडर्न और _Indian_National_Movement। ये तीन हमारा ऑलरेडी कंप्लीटेड है।
ये हमारा भी प्रोसेस में है। जैसे ही हमारा ये कंप्लीट होगा उसके बाद जो हमारा यूनिट टू होगा वो किस चीज़ का होगा, वो होगा हमारा पॉलिटी का। पॉलिटी का इसलिए रखेंगे क्योंकि जो हमारा मंडे से लेकर के सैटरडे तक की जो वीडियो डिस्कशन सीरीज चलती है वो है हमारी पॉलिटी की, जिसमें हमने Class 6 से लेकर के क्लास 11 तक कंप्लीट कर लिया और अभी हमारा ट्वेल्थ क्लास की जो फर्स्ट बुक है कंटेम्प्रोरी ऑफ वर्ल्ड पॉलिटिक्स, उसका भी हमने फर्स्ट चैप्टर डिस्कस किया है छह लेक्चर में, तो वो भी आप प्लेलिस्ट में जाकर दे सकते हैं। और इसके पैरेलल में हम एम Laxmikant भी लेकर के चल रहे हैं, इसीलिए जो हमारा सेकेंड यूनिट होगा वो किसका होगा, पॉलिटी का। तो ये रीजन है कि जो हमारा सेकेंड यूनिट चलेगा वो किसका चलेगा, पॉलिटी का। अब पॉलिटी में हम जो इन 27 ईयर में जो UPSC ने क्वेश्चंस पूछे हैं किस किस topic से पूछा है, जो पहला topic था वो हमारा वो था constitutions and political system, political system. और इसमें टोटल कितना क्वेश्चंस पूछा है, तो 101 क्वेश्चन सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशंस और पॉलिटिकल सिस्टम में पूछा है इन 27 सालों में। दूसरा जो हमारा सीरीज रहेगा फिर इसी में जो इंपॉर्टेंट topic निकल के आता है वो आता है हमारा गवर्नमेंट एंड एडमिनिस्ट्रेशन, जो कि इंडिया और वर्ल्ड का था, जिसमें आप आईआर को भी रख सकते हैं, यानी कि जो हमारा इंटरनेशनल रिलेशंस वर्ल्ड पॉलिटिक्स रख सकते हैं। इसमें टोटल कितना क्वेश्चंस पूछा है, 132 क्वेश्चंस पूछे हैं इन 27 इयर्स में। फिर इसमें हम कौन सा topic discuss करेंगे जो UPSC ने क्वेश्चंस पूछे हैं Prelims में, वो था एक पंचायत, यानी कि जो हमारा पंचायती राज सिस्टम है and public policy, public policy. इससे टोटल कितने, तो 31 क्वेश्चंस पूछे, यानी कि 31। फिर जो पॉलिटिक्स में जो क्वेश्चंस पूछे थे वो पूछा था judiciary, judiciary and legal rights issues. कितना क्वेश्चंस पूछा था इसे? 55, यानी कि 55। तो टोटल इन 27 ईयर में जो UPSC ने पॉलिटी से क्वेश्चंस पूछे हैं वो क्वेश्चंस कितना पूछा है? 319 क्वेश्चन। और जो सेकंड, उसके बाद जो हमारा थर्ड यूनिट चलेगा, जो सेकंड यूनिट कंप्लीट होने के बाद जो हमारा थर्ड यूनिट चलेगा वो चलेगा जियोग्राफी का। और जियोग्राफी में अगर हम बात करते हैं तो इसमें कौन-कौन से topic को देखेंगे, तो इसमें जो हमारा सीरीज चलेगा वो चलेगा पहला फिजिकल ज्योग्राफी, फिजिकल ज्योग्राफी, जिसमें टोटल UPSC ने इन 27 ईयर में कितने क्वेश्चंस पूछे हैं, तो 123। उसके बाद हम देखेंगे वर्ल्ड पॉलिटिकल ज्योग्राफी, पॉलिटिकल ज्योग्राफी, तो इसमें UPSC ने कितने क्वेश्चंस पूछे हैं, तो 89 क्वेश्चंस। और जो हमारा थर्ड सीरीज होगा वो होगा हमारा इंडियन ज्योग्राफी, इंडियन ज्योग्राफी। इसमें UPSC ने टोटल कितने क्वेश्चंस पूछे, तो 233 क्वेश्चंस पूछे हैं, सबसे ज्यादा इन 27 इयर्स में। और जो हमारा फोर्थ सीरीज ज्योग्राफी का होगा वो कौन सा होगा, एग्रीकल्चर का। कि एग्रीकल्चर से UPSC ने टोटल कितने क्वेश्चंस पूछे हैं इन 27 ईयर में, तो 81, तो सॉरी 81 नहीं 70 क्वेश्चंस। कितने क्वेश्चंस पूछे हैं, 70। तो टोटल अगर हम ज्योग्राफी की बात करें तो सबसे ज्यादा जो क्वेश्चंस पूछे गए इन 27 साल में 515 क्वेश्चन सिर्फ ज्योग्राफी से ही पूछे गए हैं। और अगर हम हिस्ट्री की बात करें तो हिस्ट्री में 556 यानी कि 556, इन चारों को मिला करके। उसके बाद जो हमारा फोर्थ यूनिट होगा वो होगा हमारा जियो इकोनॉमिक्स का। फोर्थ जो यूनिट होगा वो होगा हमारा इकोनॉमिक्स। तो इकोनॉमिक्स में किस किस फील्ड से क्वेश्चंस पूछे गए हैं Prelims में, तो वो सबसे पहला क्वेश्चन आपका पूछा गया है स्ट्रक्चर। इस सबको इरेज कर लेते हैं पहले। जो हमारा यूनिट 4 होगा वो क्या कौन सा था, होगा हमारा इकोनॉमिक्स। तो इकोनॉमिक्स में किस किस topic से UPSC ने क्वेश्चंस पूछा है, तो पहला था आपका structure of the Indian economy, and development. Total कितने क्वेश्चंस पूछे हैं इस फील्ड से? 103। और दूसरा अगर हम बात करते हैं poverty, planning, finance and economy, social economics and social development. तो इस फील्ड, इस topic से टोटल कितने क्वेश्चंस पूछे गए? 136। थर्ड की बात करते हैं जिसमें agriculture, agriculture in the national economy, in the national economy. तो इस topic से टोटल 31 क्वेश्चंस पूछे गए इन 27 इयर्स में। उसके बाद जो topic था वो था हमारा इंडियन इंडस्ट्रीज एंड ट्रेड। तो इससे पूछे टोटल 57। के बाद the territory sector in Indian economy, in the Indian economy. देखो टोटल कितने, तो 58 क्वेश्चंस पूछे। और टोटल अगर हम सिर्फ इकोनॉमिक्स की बात करते हैं इन सबको ऐड करके तो 385 क्वेश्चंस पूछे गए। तो अभी जो हमने यूनिट्स देखे, जो उसमें हमने ये topic देखा कि किस topic से UPSC ने इन 27 इयर्स में कितने कितने क्वेश्चंस पूछे, तो इससे हमें एक आइडिया मिल गया कि कौन सी topic कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे Prelims के लिए। तो जैसे कि जो हमारा हिस्ट्री था, हिस्ट्री में ही टोटल कितना क्वेश्चंस पूछा, तो 556। कितने सालों में? इन 27 सालों में। पॉलिटी की बात करते हैं तो पॉलिटी में पूछा गया आपसे 319। जियोग्राफी में बात करते हैं तो ये पूछा गया आपसे 550। और इकोनॉमिक्स की बात करते हैं तो इकोनॉमिक्स में आपसे कितना पूछा गया है, तो 385। आप इस क्वेश्चंस के नंबर से ये आइडिया लगा सकते हैं कि आप इन चार सब्जेक्ट को यदि आप बिल्कुल अच्छे से कर लेते हैं तो आप Prelims इजीली क्वालिफाई कर सकते हैं। आपको ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, आप बस इन चार सब्जेक्ट पे अपना ब्रीफली फोकस और अच्छे से कर लीजिए। क्योंकि जब आप जितने भी जो सेलेक्टेड कैंडिडेट हैं या जितने भी जो एस्पिरेंट अभी प्रिपरेशंस कर रहे हैं, आप उनकी जो इंटरव्यू देखिएगा तो वो पूरा सिलेबस नहीं कंप्लीट करते, वो इसी तरीके से जो प्रीवियस क्वेश्चंस पेपर है और सिलेबस को एनालाइज करके वो क्या करते हैं, एक मेन जो topic है, जो मेन आपका एरिया है सिलेबस का, उसको फाइंड आउट करते हैं और उसी पे अपना वो क्या करते हैं, पकड़ बनाते हैं। यानी कि सबसे ज़्यादा फोकस वो उसी चीज़ पे करते हैं, ना कि वो समंदर पे चले जाते हैं कि सुई ढूंढना कि जैसा नहीं कर, ये नहीं कि वो पूरा समंदर जैसा सिलेबस को पढ़ते हैं बैठ करके, नहीं। वो क्या करते हैं, अगर आप उनकी स्ट्रेटजी देखोगे तो वो सीधा सीधी कहेंगे, पहले वो अपनी सिलेबस को एनालाइज करते हैं, फिर वो अपने साथ मिनिमम टेन ईयर्स की क्वेश्चंस पेपर को रखते हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर रखते हैं, उसको एनालाइज करते हैं। कम से कम वो तीन से चार दिन सिर्फ इस बात पे लगा एनालाइज करने में लगाते हैं कि UPSC आखिर किस फील्ड से कितना ज़्यादा क्वेश्चंस पूछ रही है। जैसे अभी जो मैंने आपको एक डाटा बताया कि किस topic से कितने क्वेश्चंस UPSC ने पूछे हैं। अब जैसे देखिए, अगर हमने हिस्ट्री की बात की तो 27 साल में जो सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस किससे पुटअप होके निकले हैं, हिस्ट्री से, कितना, तो 556। पॉलिटी में 319, जियोग्राफी में 515 और इकोनॉमिक्स में 385। और UPSC की Prelims में कितने क्वेश्चंस रहते हैं, 100 क्वेश्चंस रहते हैं। तो आप इससे एवरेज निकाल सकते हैं कि हिस्ट्री से कितने आ रहे हैं एक Prelims एग्जाम में। आप इससे क्या निकाल सकते हैं, एक एवरेज निकाल सकते हैं कि हिस्ट्री से कितने क्वेश्चंस पुटअप हो रहे हैं, पॉलिटी से कितने पुटअप होके निकल रहे हैं, जियोग्राफी से कितना पूछा जा रहा है और इकोनॉमिक्स से कितना पूछा जा रहा है। और यदि आप UPSC का अगर कट ऑफ Prelims देखिएगा तो अभी तक हाईएस्ट कितना गया है, तो 107। और यदि कोई जनरल कैटेगरी से है या किसी भी कैटेगरी में आता है, वो अपना Prelims टारगेट 110 लेके चलता है कि उसको 110 मार्क्स स्कोर करने हैं, तो 100% किसमें है, सेफ जोन में। क्यों? क्योंकि अभी तक की हिस्ट्री में 110 से ज़्यादा कट ऑफ नहीं गया। यदि आपको फिर भी डाउट है तो आप अपना कट ऑफ 120 तक लेकर के रख सकते हैं। तो यदि आपका कट ऑफ 120 तक, यानी कि आपका मार्क्स 120 तक में आ रहा है, तो आप 100% किसमें है, एक सेफ जोन में, और आप मेंस के लिए और अच्छी तैयारी कर सकते हैं।
तो इस तरीके की एक स्ट्रेटजी रहती है कि इनके जितनी भी जो UPSC के जो एस्पिरेंट होते हैं, जो अपने इंटरव्यू में कहते हैं कि वो किस तरीके से एक अटेम्प्ट में क्लियर करते हैं। तो उनका जो मेन रीजन होता है वो यही होता है कि वो सबसे पहले दो चीज पे जो फोकस करते हैं, एक रहता है उनका सिलेबस और दूसरा Previous year Question Paper. अब जितना पुराना Question Paper, पेपर एनालाइज करोगे आपको ये आइडिया मिलता जाएगा कि UPSC किस topic से, किस फील्ड से, किस जगह से क्वेश्चन सबसे ज्यादा पुटअप कर रहा है। अब जैसे इकोनॉमिक्स का जो मैंने यहाँ पे लिखा है, तो इकोनॉमिक्स में जो सबसे ज्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट topic आपको इससे पता चल गया है कि कौन-कौन से सबसे ज्यादा topic से क्वेश्चन UPSC ने Prelims में पुटअप किए। जैसे कि अगर आप स्ट्रक्चर ऑफ इंडियन इकोनॉमी की एंड डेवलपमेंट की बात करोगे तो 103 क्वेश्चंस निकल के आए इन 27 साल, यानी कि 1995 से लेकर के अगर 2021 तक की बात करोगे तो 103 क्वेश्चंस क्या है, किससे निकल के आए, सिर्फ structure of Indian economy and development. यदि आप इसका एवरेज भी निकालोगे तो कितना अप्रोक्स आपका 3 क्वेश्चंस तो निकलेगा ही निकलेगा, और 3 क्वेश्चंस निकलने का मतलब है आपके पास 6 नंबर, क्योंकि 2 नंबर का एक क्वेश्चन होता है तो आपके पास 6 नंबर इस तरीके से निकल रहा है। वहीं पे अगर आप poverty planning finance and economic social development की बात करो तो 136 है, और इसका अगर आप एवरेज निकालोगे तो इसका जो एवरेज आपको निकल करके आएगा वो कितना निकल के आएगा, तो 5 क्वेश्चंस निकल के आएगा। तो इस तरीके से आप आइडिया लगा सकते हैं कि UPSC के लिए जो सबसे ज्यादा मेन topic है वो कौन-कौन सा है। तो फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं हम अपना आज का डिस्कशन, जिसमें हम 1999 से लेकर के 2000 तक के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। अप्रॉक्स 13 क्वेश्चन है तो उसको डिस्कस करते हैं। तो आज के डिस्कशन का जो पहला क्वेश्चन है 1999 का, तो इसमें ये पूछा गया है कि जो अभिनव भारत है जो कि क्रांतिकारियों का एक गुप्त समाज था, वो किसके द्वारा आयोजित किया गया था। ऑप्शन ए है आपके पास खुदीराम बोस, ऑप्शन बी है V D Savarkar, option C है प्रफुल्ल चाकी और ऑप्शन डी है भगत सिंह। तो फ्रेंड्स पहले आंसर देखने से पहले आप इसका आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें, या आप कॉपी में नोट कर रहे हैं तो पहला कोशिश करें कि आंसर देखने से पहले आप इसका जो करेक्ट आंसर है या जो भी आपका आंसर है आपके अकॉर्डिंग वो आप कॉपी पे लगाएँ और उसके बाद आप आंसर देखें कि आपका आंसर करेक्ट है या नहीं। इससे आपका एक रिवीजन भी हो जाएगा और आपका एक टेस्ट भी हो जाएगा, आपको आइडिया मिलता रहेगा कि आपकी प्रिपरेशन किस डायरेक्शन में जा रही है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन बी।
यानी कि जो वी डी सावरकर है उनके द्वारा 1904 में क्या किया गया था, एक अभिनव भारत सीक्रेट सोसाइटी रिवॉल्यूशंस किया गया था। और इसको ऑर्गेनाइज कब किया गया था, 1904 में। और किसके द्वारा इसकी स्थापना की गई थी या कि अगर बात करें आयोजित किया गया था, तो इसका जो करेक्ट आंसर आपको मिला वो था ऑप्शन बी यानी कि वी डी सावरकर। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। दूसरे क्वेश्चन में आपको ये बताना है कि जब हमारी कंट्री कॉलोनियल थी, यानी कि जब हमारी कंट्री पे ब्रिटिश रूल था, तो उस टाइम पे आपको बताना है कि कौन सा एक्ट सबसे छोटा था, यानी कि सबसे शॉर्ट पीरियड के लिए था। तो पहला ऑप्शन है आपके पास इंडियन काउंसिल एक्ट जो कि 1961 का, सॉरी 1861 का था। ऑप्शन बी है इंडियन काउंसिल एक्ट जो कि 1892 का था। ऑप्शन सी है इंडियन नेशनल यानी कि इंडियन काउंसिल एक्ट जो कि 1909 का था। और ऑप्शन डी है government of India act of 1990 का था। तो इसका जो करेक्ट आंसर मिलेगा वो कौन सा है, ऑप्शन सी। यानी कि अगर हम इंडियन काउंसिल एक्ट ऑफ 1861 की बात करें तो ये कितने सालों के लिए था, इकतीस सालों के लिए था। वहीं पे अगर हम बात करते हैं इंडियन काउंसिल एक्ट ऑफ 1892, ये कितने सालों के लिए था, तो 17 साल के लिए था, 17 इयर्स के लिए था। और इंडियन काउंसिल एक्ट ऑफ 1909 की बात करते हैं तो ये मात्र 10 सालों के लिए ही था। और अगर जो फोर्थ की बात करते हैं जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट था, ये कितने सालों के लिए था, तो 16 सालों के लिए था। तो इनमें से सबसे छोटा एक्ट कौन सा था जो शॉर्ट पीरियड के लिए था, शॉर्ट टाइम पीरियड के लिए था, वो था इंडियन काउंसिल एक्ट 1909। तो इसीलिए जो इसका करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे ये पूछा जा रहा है कि जो मई में जो प्रपोजल लाया गया था जिसमें कहा गया था कि it still wanted a united India, यानी कि यह अभी भी एक अखंड भारत चाहता है, ब्रिटिश प्रांतों से बना एक संघीय संघ होगा। ये जो सेंटेंसेस है आपको बताना है कि किसके द्वारा कहा गया था या कोटेशंस किससे रिलेटेड है, ये भी 1999 में पूछा गया था। ऑप्शन ए है साइमन कमीशन, ऑप्शन बी है गांधी इरविन पैक्ट यानी कि गांधी इरविन समझौता, ऑप्शन सी है क्रिप्स मिशन और ऑप्शन डी है कैबिनेट मिशन। तो इसका जो करेक्ट आंसर आपको देखने को मिलेगा वो मिलेगा ऑप्शन डी यानी कि कैबिनेट मिशन। कैबिनेट मिशन जो कि 24 मार्च 1946 में दिल्ली पहुंचा था, इसने मई 1946 को अपने प्रस्ताव को रखा था। तो ये जो कोटेशन है वो किससे रिलेटेड था, तो ये रिलेटेड था हमारा कैबिनेट मिशन से।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन में आपको ये बताना है कि जब जर्मनी और ब्रिटेन के बीच में क्या चल रहा था, वॉर स्टार्ट हो गई थी, यानी कि जब युद्ध स्टार्ट हो गया था, तो उस टाइम पे ये बताना है किस व्यक्ति के द्वारा कहा गया था कि ये एक भगवान के द्वारा भेजा गया एक अवसर है जो कि हमें आजादी दिला सकती है, ये हमारे लिए, ये सिचुएशंस हमारे लिए एक एडवांटेज वाला, यानी कि किस भारतीय राष्ट्रवादी नेता ने जर्मनी और ब्रिटेन के बीच जो युद्ध को एक ईश्वर का प्रदान अवसर के रूप में देखा और भारतीयों को अपने लाभ के लिए स्थिति का फायदा उठाने की सक्षम करेगा, तो ये किसके द्वारा कहा गया था? तो ऑप्शन ए है सी गोपालाचारी, ऑप्शन बी है M A Jinnah, option C है सुभाष चंद्र बोस और ऑप्शन डी है जवाहरलाल नेहरू। तो इसका जो करेक्ट आंसर आपको मिलेगा वो मिलेगा ऑप्शन सी, यानी कि सुभाष चंद्र बोस। सुभाष चंद्र बोस और जो साम-, समाजवादी के ने जो ये तर्क दिया था कि युद्ध एक समाजवादी था, क्योंकि दोनों पक्ष यानी कि चाहे हम बात करते हैं ब्रिटेन की या जर्मनी की, तो ये दोनों क्या करना चाहते थे, दोनों पक्ष सवाल उठाए या औपनिवेशिक क्षेत्र का वो क्या करना चाहते थे, बचाव करने के लिए लड़ रहे थे। तो इसीलिए दोनों में से किसी एक का समर्थन करना ये सवाल ही पैदा नहीं होता। इसके बजाय तत्काल के जो सविज्ञ जो यानी कि सब सविज्ञ यानी कि सविनय अवज्ञा जो आंदोलन था कि शुरू करने से आजादी हासिल करने की स्थिति का लाभ उठाया जाए, और ये कहा गया था सुभाष चंद्र बोस जी के द्वारा। तो इसीलिए इसका करेक्ट आंसर क्या था, ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा गया, नेक्स्ट क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि <clears throat> जो कैबिनेट मिशन प्लान था कांग्रेस के किस लीडर के द्वारा इसका टोटली फेवर किया गया था, यानी कि कांग्रेस के जो निम्नलिखित में से कौन से नेता पूरी तरीके से कैबिनेट मिशन योजना के पक्ष में थे, ये भी क्वेश्चन 1999 का है। तो ऑप्शन ए है महात्मा गांधी, ऑप्शन बी है जवाहरलाल नेहरू, ऑप्शन सी है सरदार पटेल और ऑप्शन डी है मौलाना अब्दुल कलाम आजाद। तो इसका जो करेक्ट आंसर मिलेगा वो मिलेगा आपको ऑप्शन सी, यानी कि सरदार पटेल जी के द्वारा। यानी कि जो कैबिनेट मिशन प्लान है जो कि मई 1946 में आया था, तो सरदार पटेल जी के द्वारा इसे टोटली इसका फेवर किया गया था, तो इसलिए जो इसका जो करेक्ट आंसर था वो था ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछ रहे हैं कि आपके पास जो चार लीडर के नाम दिए गए हैं उनमें से बताना है किस लीडर्स को डिसमिस कर दिया गया था ब्रिटिश से फ्रॉम इंडियन सिविल सर्विस से। तो ऑप्शन ए है आपके पास सत-, अ, सत्येंद्र नाथ टैगोर, ऑप्शन बी है सुरेंद्र नाथ बनर्जी, आर सी दत्त, ऑप्शन सी है सुभाष चंद्र बोस और ऑप्शन डी है जवाहरलाल नेहरू। तो इसका जो करेक्ट आंसर आपको मिलेगा वो मिलेगा ऑप्शन बी, यानी कि सुरेंद्रनाथ बनर्जी आरती दत्त। जो सुरेंद्रनाथ बनर्जी है उनके द्वारा जो इंडियन सिविल एग्जामिनेशंस दिया गया था नाइनटी सॉरी 1869 में, बट उनका ओवर एज हो जाने की वजह से उन्हें क्या है तो हटा दिया गया था, यानी कि जो हमारा इंडियन सिविल सर्विस एग्जामिनेशन है उसको देने से मना कर दिया गया। जब इसकी हायरिंग यानी कि जब को आप जब कोर्ट में इस मैटर को क्लियर कर दिया गया तो उसके बाद बनर्जी ने क्या किया था, 1874 में इंडियन सिविल सर्विस को पास किया। उसके बाद वो पोस्टेड हुए थे डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट कहाँ पे, तो अगर हम बात करते हैं सिलहट में वो एज ए डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट यानी कि आप मजिस्ट्रेट के रूप में उनकी नियुक्ति की गई, अपॉइंटमेंट हुए। हालाँकि बनर्जी ने इन नस्लीय भेदभाव के अपने काम से जल्द ही वो क्या कर दिए गए, खारिज कर दिए गए। और 1863 में 1863 में सत्येंद्र नाथ टैगोर आईसीएस यानी कि इंडियन सिविल सर्विस में उन्होंने क्या किया था, तो प्राप्त करने वाले वो पहले भारतीय बने थे, क्वालिफाई करने वाले वो पहले इंडियंस बने थे। तो इसीलिए जो इसका करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपके पास ये है कि जो शब्द शाही वरीयता है वो लागू किया गया था, बताना है कि किस पर्पज से ये लागू हुआ था, यानी कि जो ये लागू किया गया था, अप्लाइड हुआ था, ये क्या था। ऑप्शन ए है special privilege on British import in India, यानी कि भारत में ब्रिटिश आयात पर विशेष विशेष अधिकार। ऑप्शन बी है आपके पास अंग्रेजों द्वारा नस्लीय भेदभाव, और ऑप्शन सी है आपके पास अंग्रेजों के लिए भारतीय हितों की अधीनता, और ऑप्शन डी है भारतीय राजकुमारों पर ब्रिटिश राजनीतिक एक एजेंटों को प्राथमिकता दी गई थी। तो इसका जो करेक्ट आंसर मिलेगा वो मिलेगा ऑप्शन ए, यानी कि इंपेरियल प्रेफरेंस की बात करते हैं, जो लेटर कॉमन कॉमन कॉमनवेल्थ प्रेफरेंस था, जो प्रपोज सिस्टम था किसके लिए, हमारे लिए। अगर हम इसके प्रपोज सिस्टम की बात करते हैं तो विभिन्न डोमिनियन और कलाकोई के बीच में क्या है, पारंपरिक रूप से स्थित शुल्क या मुक्त व्यापार समझौते की एक वास्तविक प्रणाली थी। यानी ये क्या था कि जो हमारे special preference on British import goods था, यानी कि भारत में जो ब्रिटिश आयात होगा वो विशेष विशेष अधिकार था। इस तरह की जो प्रथाओं का जो उद्देश्य था वो क्या था, परस्पर समृद्धि को बढ़ावा देना था और इस प्रकार समृद्धि को साम्राज्यवाद राष्ट्रों की एकता थी। तो इसीलिए जो इसका जो करेक्ट आंसर बनता है वो बनता option A is correct answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपके पास दो स्टेटमेंट है, एक अभिकथन के रूप में है और दूसरा उसके कारण के रूप में। तो ऑप्शंस के अकॉर्डिंग बताना है कि करेक्ट आंसर क्या होगा। अगर हम अभिकथन की बात करते हैं तो वो ये है कि जो लॉर्ड लिनलिथगो थे ने 1942 में अगस्त आंदोलन को सिपाही आंदोलन के बाद सबसे बड़ा विद्रोह बताया। इसका कारण क्या था? कारण ये बताया है कि जो कतिपय क्षेत्रों में कृषियों का जो भारी उभार था, तो यानी कि अगर हम बात करते हैं किसमें, सेंट्रल एरियाज में जो कृषि थे उनकी भारी उभार को देखते हुए लॉर्ड लिनलिथगो के द्वारा ये कहा गया कि जो अगस्त मूवमेंट ऑफ जो 1942 है वो सिपाही विद्रोह के बाद सबसे बड़ा विद्रोह था। तो ऑप्शन देख लेता हूँ। ऑप्शन ए ये कहता है कि हमारा जो ए है यानी कि जो हमारा अभिव्य-, अभिकथन है और जो कारण है दोनों सही है, और जो कारण है वो अभिकथन की सही व्याख्या करता है। ऑप्शन बी है अभिकथन और कारण दोनों सही है, लेकिन कारण हमारा अभिकथन की सही एक्सप्लेनेशन नहीं करता। ऑप्शन सी है अभिकथन सही है कारण गलत है, और ऑप्शन डी है कि अभिकथन गलत है कारण सही है। तो इसका जो करेक्ट आंसर मिलेगा वो मिलेगा आपको ऑप्शन ए, यानी कि हमारा अभिकथन भी सही है और इसका कारण भी सही है। इस आंदोलन ने स्वतंत्रता की भारी मांग की थी, राष्ट्रीय आंदोलन का जो तत्काल एजेंट पर रख दिया था। तो भारत छोड़ो के बाद वापस नहीं किया जा सकता था। इस संघर्ष में आम लोगों की भी जो भागीदारी थी वो और भी ज्यादा बढ़ गई। इसीलिए 1936 1944 तक के जो हमारे वायसराय रहे थे लॉर्ड लिनलिथगो, उनके द्वारा कहा गया था कि भारत छोड़ो आंदोलन सिपाही विद्रोह के बाद दूसरा सबसे बड़ा गंभीर विद्रोह है। तो इसका जो करेक्ट आंसर था वो था ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे ये पूछा गया है कि जो अखिल भारतीय राजनीति में गांधी जी का जो पहला उपक्रम था वो क्या था। ऑप्शन ए है नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट यानी कि असहयोग आंदोलन, ऑप्शन बी है रोलेट एक्ट सत्याग्रह, ऑप्शन सी है चंपारण मूवमेंट और ऑप्शन डी है दांडी मार्च। तो इसका जो करेक्ट आंसर मिलेगा वो मिलेगा ऑप्शन सी चंपारण मूवमेंट। यानी कि जब महात्मा गांधी भारत लौटे तो उनका जो पहला एक्शन था इंडियन लेवल पे वो क्या था, सत्याग्रह, जो कि लॉन्च कब किया था उन्होंने, अप्रैल यानी कि 6 अप्रैल 1919 को। उसके बाद जो जलियांवाला बाग मैसूर था यानी कि जो जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, तो उन उस टाइम पे वॉयलेंस और ना ज्यादा बढ़ जाए तो इस डर से महात्मा गांधी जी ने 18 अप्रैल 1919 को अपना जो सत्याग्रह था वो क्या, जो चंपारण मूवमेंट था उसको क्या कर लिया, वापस ले लिया। तो इसीलिए जो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन सी यानी कि चंपारण मूवमेंट।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला जो क्वेश्चन है इसमें आपको ये बताना है कि जो कांग्रेस की जो पॉलिसी थी प्रे, पार्टीशंस और ultimately come to an end under the guide यानी कि गाइडेंस ऑफ, यानी कि प्रार्थना और याचना की जो कांग्रेस की नीति थी अतः किसके मार्गदर्शन से समाप्त हो गई। ऑप्शन ए है अरविंदो घोष, ऑप्शन बी है बाल गंगाधर तिलक, ऑप्शन सी है लाला लाजपत राय और ऑप्शन डी है महात्मा गांधी। तो इसका जो करेक्ट आंसर मिलेगा वो मिलेगा ऑप्शन बी, यानी कि बाल गंगाधर तिलक। बाल गंगाधर तिलक ने जो थ्री पी है यानी कि प्रे, पार्टीशंस एंड प्रोटेस्ट जो पॉलिटिकल मेडिसिन था यानी कि मेडिसि मेडिकी मेडिकेंसी था उसको क्या कर लिया, तो इनके मार्गदर्शन से इसे समाप्त कर दिया गया था। तो इसका जो करेक्ट आंसर था वो था ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसके पास आपके पास दो लिस्ट है, लिस्ट वन और लिस्ट टू, इसको आपको करेक्टली मैच करना है और ये क्वेश्चन भी 1999 का ही है। पहला है यानी कि ए है श्यामजी कृष्ण वर्मा, बी है मैडम भीकाजी कामा, सी है आपके पास एनी वे, बेसेंट और डी है आपके पास अरबिंदो घोष। दूसरे साइड है आपके पास पहला है वंदे मातरम, दूसरा है भारतीय समाज शास्त्री, तीसरा है आपके पास द तलवार और ऑप्शन डी है यानी कि फोर्थ है कॉमनवेल्थ। तो इसको आपको करेक्टली मैच करना है। ऑप्शन ए है ए का टू से, बी का थ्री से, सी का फोर से, डी का वन से। ऑप्शन बी है ए का थ्री से, डी बी का टू से, सी का वन से, डी का फोर से। ऑप्शन सी है ए का टू से, बी का थ्री से, सी का वन से, डी का फोर से और ऑप्शन डी है आपके पास ए का थ्री से, बी का फोर से, डी का सॉरी बी का टू से, सी का फोर से, डी का वन से। अब आपको उसको करेक्टली मैच करना, तो इसका जो करेक्ट आंसर मिलेगा वो मिलेगा ऑप्शन ए। यानी कि अगर हम बात करते हैं श्यामा जी कृष्ण वर्मा, वो इंडियन सोशलिस्ट थे। बात करते हैं इसके बारे में, मैडम भीकाजी कामा, वो कौन थे? द तलवार से। और जो हमारे एनी बेसेंट थे उनका किससे करेक्टली मैच होगा? वो होगा हमारा सी से यानी कि कॉमनवेल्थ। और जो हमारा डी है अरविंदो घोष, उनका किसमें हो जाएगा? वंदे मातरम। ये हमारा इसका करेक्टली मैच है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपके पास जो एक स्टेटमेंट है यानी कि एक उदाहरण है आपके पास, एक एग्जाम्पल है कि हम मुसलमानों को हिंदुओं के खिलाफ नहीं ले सकेंगे।
एस्चिन की यह टिप्पणी निम्नलिखित में से किस घटना से संबंधित है? तो आपके पास ऑप्शन ए है रिवोल्ट ऑफ 1857, यानी कि 1857 का विद्रोह। ऑप्शन बी है चंपारण सत्याग्रह जो कि 1917 में था, और ऑप्शन सी है आपके पास खिलाफत आंदोलन यानी कि खिलाफत एंड नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट जो कि 1919 से लेकर के 22 तक के बीच में था, और अगस्त मूवमेंट जो कि 1942 का था। तो आपको बताना है कि ये जो एक एग्जाम्पल दिया गया है कि हम मुसलमानों को हिंदू के खिलाफ नहीं खेल सकेंगे, ये किस घटना में ये कहा गया था, किस इवेंट के दौरान ये सेंटेंस कही गई थी। ये क्वेश्चन 2000 में पूछा गया था। तो इसका जो करेक्ट आंसर मिलेगा वो मिलेगा ऑप्शन सी, यानी कि खिलाफत एंड नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट जो कि 1990 से लेके 1992 तक चला था। तो उसी में ये कहा गया था कि जो हमारे एशियन ब्रिटिश जो भारत के तहत पंजाब के क्या थे, लेफ्टिनेंट गवर्नर थे, उन्होंने ये बयान दिया था कि उन्हें अप्रत्यक्ष रूप से 1857 के विद्रोह के हिंदू मुसलमान कारण को क्या है वो स्वीकार किया था। तो इसीलिए इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में ये पूछा गया कि जो 1935 में जो भारत सरकार अधिनियम था निम्नलिखित में से इसकी कौन सी विशेषता नहीं थी। पहला है आपके पास ये केंद्र के साथ साथ प्रांतों में भी दो द्विशासन व्यवस्था थी, की स्थापना की बात की गई थी इसमें। फिर एक द्विसदनीय विधायक, ऑप्शन सी है आपके पास प्रांतीय स्वायत्तता, और ऑप्शन डी है ऑल इंडिया फेडरेशन यानी कि एक अखिल भारतीय संघ। तो इसका जो करेक्ट आंसर मिलेगा वो मिलेगा ऑप्शन ए। यानी कि अगर हम बात करते हैं जो एक्ट था, यानी कि 1935 का जो एक्ट था जिसमें अधिनियम में प्रांतीय स्वायत्तता वे दो शासन का स्थान ले लिया था, इसीलिए जो हमारा क्या था गवर्नमेंट एक्ट, यानी कि अगर हम बात करते हैं जी आई ए के बारे में, तो 1990 में क्या था कि इन्हें केंद्र के साथ प्रांतों को भी द्वि शासन प्रदान की गई थी। तो ये 1919 में था, ना कि 1935 का। तो इसीलिए ये जो हमारा जो विशेषता है वो क्या है, गलत है, और इसमें पूछा भी गया था कि कौन सा फीचर्स नहीं है। तो इसका जो करेक्ट आंसर मिलेगा मिलेगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे ये पूछा गया कि जो इंडियन नेशनल आर्मी है वो जो कि एक्सीडेंट यानी कि एग्जिस्टेंस में आया था 1943 में, तो वो कौन से देश से निकल के आए थे? ऑप्शन ए है जापान, ऑप्शन बी है बर्मा, ऑप्शन सी है सिंगापुर और ऑप्शन डी है यानी कि मलाया। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन ए जापान। यानी कि जापान में इंडियन नेशनल आर्मी जो कि एग्जिस्टेंस में आया था मार्च 1942 में, और किसके लीडरशिप के अंदर में आया था? तो मोहन सिंह। और इसका आइडिया किसके द्वारा, जो फर्स्ट आइडिया दिया गया था वो कन्वेंस था किसे? तो मलाया से। यानी कि I N A यानी कि इंडियन नेशनल आर्मी की जो कल्पना की गई थी सबसे पहले कहाँ की गई थी? तो मलाया में इस कल्पना की गई थी। और ये निकल के कहाँ से आया था? तो जापान से। तो इसीलिए जो इसका करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन ए जापान। तो अगला जो क्वेश्चन है इसमें क्या पूछा कि भारत के विभाजन की कल्पना के रूप में गांधी जी ने माउंटबेटन को क्या सुझाव यानी कि जो वो सुझाव दिया था वो क्या था? पहला है स्वतंत्रता देने की स्थगित कर दी कर दिया गया। ऑप्शन बी है कि जिन्ना को सरकार बनाने के लिए आमंत्रित किया गया था। ऑप्शन सी है नेहरू और जिन्ना को साथ मिलाकर सरकार बनाने के लिए आमंत्रित किया गया था। और ऑप्शन डी है कुछ समय के लिए जिन्ना को संभालने के लिए आमंत्रित किया गया था। तो इसका जो करेक्ट आंसर मिलेगा वो आपको क्या मिलेगा? ऑप्शन बी, यानी कि माउंटबेटन प्लानिंग जो कि 3 जून 1947 को एक्स यानी कि एग्जिस्टेंस में आया था, उसमें 19 गांधी जी के द्वारा ये सजेस्ट दिया गया था कि उन्हें मतलब जो सजेस्ट दिया, दिया गया था कि भारत के विभाजन के बजाय जिन्ना को सरकार बनाने के लिए आमंत्रित करना चाहिए। तो इसीलिए जो इसका जो करेक्ट आंसर था वो था ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला जो क्वेश्चन है इसमें यह बताना है कि त्रिपुरा का जो मूल्य राज्यों के 20वीं शताब्दी की शुरुआत में स्वतंत्र आंदोलन में शामिल हो गया उसका क्या कारण था? पहला ये कि त्रिपुरा के जो राजा थे वो हमेशा ही ब्रिटिश विरोधी थे। दूसरा है ऑप्शन बी है बंगाल के जो क्रांतिकारी थे वो त्रिपुरा में शरण लिया, शरण ले ली थी जाकर के। तीसरा स्टेट यानी कि तीसरा जो ऑप्शन है वो है आपके पास राज्य की जो जन जनजातियां हैं घोर स्वतंत्र यानी कि स्वतंत्रता प्रेमी थे। और ऑप्शन डी है कि पहले से ही कुछ समूह राजशाही और उनके रक्षक अंग्रेजों के खिलाफ लड़ रहे थे। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो मिलेगा आपको ऑप्शन डी, यानी कि जो त्रिपुरा जो स्वतंत्रता आंदोलन में जो शामिल हुआ था उसका जो मेन कारण था वो यही था कि जो त्रिपुरा के अंदर जो कुछ सा, जो सामूहिक राजशाही थे और जो उनके रक्षक थे वो पहले से ही अंग्रेजों के खिलाफ क्या कर रहे थे, तो लड़ रहे थे। तो इसीलिए बीसवीं सेंचुरी में जो त्रिपुरा स्वतंत्रता के लिए स्वतंत्रता आंदोलन में जो शामिल हुआ था उसका मेन कारण यही था। तो इसीलिए जो इसका करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन डी।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट अगला जो क्वेश्चन है कि जब महात्मा गांधी साउथ अफ्रीका से भारत में आए तो उनका पहला सक्सेसफुल सत्याग्रह कौन सा था, उसका नाम बताना है। ऑप्शन ए है चौरी चौरा, ऑप्शन बी है डांडी, ऑप्शन सी है चंपारण और ऑप्शन डी है बारडोली। तो इसका जो करेक्ट आंसर मिलेगा वो मिलेगा आपको ऑप्शन सी यानी कि चंपारण। महात्मा गांधी 1950 में दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटे और 1970 में उन्होंने राजकुमार शुल्क के अनुरोध पर क्या है, नील की जो बगान यानी कि जो अगर हम बात करते हैं किसके बारे में, जो इंडिगो प्लांटर्स हैं उनसे ये रिक्वेस्ट की यानी कि नील बगान मालिकों के खिलाफ क्या है, बिहार में एक चंपारण में पहला सफल सत्याग्रह शुरू किया गया था महात्मा गांधी जी के द्वारा। तो इसीलिए जो इसका करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है, इसमें आपके पास दो लिस्ट है, लिस्ट वन और लिस्ट टू। इसको आपको करेक्टली मैच करना है। एक साइड पे इवेंट है यानी कि घटनाएं हैं और दूसरे साइड कुछ पर्सनैलिटी के नाम है। इवेंट को पर्सनैलिटी पर्सन्स के नाम के साथ आपको करेक्टली मैच करना है। ए है आपके पास चटगांव शस्त्रागार छापे, बी है आपके पास अभिनव भारत, ऑप्शन यानी कि सी है आपके पास अनुशील समिति और ऑप्शन डी यानी कि डी है आपके पास कूका आंदोलन। यहाँ पे लिस्ट जो सेकंड है जिसमें पर्सनल के नाम है, पर्सनैलिटी के नाम है। पहला है आपका कल्पना दत्त, दूसरा है गुरु राम सिंह, तीसरा है विक्रम दामोदर सावरकर और चौथा है आपके पास अरविंदो घोष। तो ऑप्शन देख लेते हैं। ऑप्शन ए है आपके पास ए का वन से, बी का थ्री से, सी का फोर से, डी का टू से। ऑप्शन बी है ए का वन से, बी का थ्री से, सी का फोर से, डी का सॉरी सी का थ्री से, डी का फोर से। ऑप्शन सी है आपके पास ए का थ्री से, बी का वन से, सी का टू से, डी का फोर से। ऑप्शन डी है ए का थ्री से, बी का वन से, सी का फोर से, डी का टू से। तो आपको बताना है कि करेक्टली मैच कौन सा है। तो इसका जो राइट आंसर आपको देखने को मिलेगा वो मिलेगा ऑप्शन ए, यानी कि जो अगर हम चटगांव शस्त्रागार छापे की बात करते हैं तो इससे रिलेटेड कौन से पर्सनल थे, तो ये हमारी कल्पना दत्त थी। फिर बात करते हैं अभिनव भारत के बारे में, तो ये था आपका अरविंद, ये विक्रम दामोदर सावरकर। फिर जो हमारा सी है, सी का करेक्टली मैच किससे होगा, गुरु राम सिंह से। और कूका मूवमेंट किससे, कौन से पर्सनैलिटी से रिलेट था, तो ये था हमारे अरविंदो घोष। तो इसलिए जो इसका करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन ए। और अगर बात करते हैं किस बारे में, चटगांव शस्त्रागार छापे हो वो कब पड़ा था, तो ये पड़ा था अप्रैल 1930 को। अभिनव भारत की बात करते हैं तो ये हुआ था 1904 में। फिर वहीं पे बात करते हैं किसके बारे में, अनुशीलन समिति कब हुआ था ये, 1902 में। कहाँ पे, तो कलकत्ता में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
अगला जो क्वेश्चन है इस पे आपके पास दो स्टेटमेंट है, एक अभिकथन के रूप में और दूसरा उसके कारण के रूप में। तो ऑप्शंस के अकॉर्डिंग बताने करेक्ट आंसर क्या होगा। यानी कि अभिकथन की बात करते हैं, फर्स्ट स्टेटमेंट की बात करते हैं, तो इसमें कहा गया था कि लॉर्ड की, सॉरी फ्रेंड्स ये वाला ना क्वेश्चन हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया, ये रिपीटेड हो गया है। हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ये क्वेश्चन हमने ऑलरेडी पीछे डिस्कस कर लिया था, तो अभी हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला जो क्वेश्चन है उसमें ये पूछा गया है कि इस पे आपके पास दो कथन का स्टेटमेंट है, एक अभिकथन के रूप में और दूसरा एक रीजन के रूप में। तो पहला जो कथन है, अभिकथन है, उसको देखते हैं। इसमें पहला जो कहा गया कि जो बेसिक वीकनेस था of the early nationalist movement lay in its narrow social base, यानी कि प्रारंभिक जो राष्ट्रवादी आंदोलन की जो मूल कमजोरी थी इसके सक्रिय सामाजिक आधार में निहित थी। कारण ये, यदि इसमें शामिल होने वाला जो सामाजिक है, ये 2000 में पूछा गया था, तो पूछा गया था ये आपसे 2000। समूह के स-, अगर हम बात करते हैं समूह के सक्रिय हितों के लिए संघर्ष किया गया, तो ऑप्शन देख लेते हैं। ऑप्शन ए है ए और आर दोनों सही है, लेकिन आर ए की सही व्याख्या करता है। बी है आपके पास ए और आर दोनों सही है, लेकिन आर यानी कि जो हमारा कारण है वो अभिकथन की सही व्याख्या नहीं करता है। ऑप्शन सी है ए सही है आर गलत है, यानी कि अभिकथन सही है कारण गलत है। और ऑप्शन डी है कारण गलत है अभिकथन सही, सॉरी अभिकथन गलत है कारण सही है। तो इसका जो करेक्ट आंसर मिलेगा वो मिलेगा ऑप्शन सी, यानी कि हमारा कारण इसीलिए गलत है क्योंकि शुरुआती राष्ट्रवादियों में आम लोगों की जो भागीदारी थी, यानी कि अधिकारों के लिए लड़ाई की गई थी, ना कि सामाजिक या बात करते हैं किस बारे में, जो हमारा कारण में दिया गया है कि यदि सा-, यदि शामिल होने वाले सामाजिक समूह को सक्रिय हितों के लिए संघर्ष था, तो नहीं, ये उनकी अधिकारों के लिए लड़ाई थी, तो इसलिए जो हमारा कारण है वो क्या है, गलत है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको ये बताना है कि अध्यक्षीय भाषण देते समय किस कांग्रेस अध्यक्ष ने हिंदी भाषा के लिए रोमन लिपि की शुरुआत की वकालत की थी। तो ऑप्शन ए है महात्मा गांधी, ऑप्शन बी है जवाहरलाल नेहरू, ऑप्शन सी है अबुल कलाम आजाद और ऑप्शन डी है सुभाष चंद्र बोस। तो इसका जो करेक्ट आंसर मिलेगा वो मिलेगा ऑप्शन डी सुभाष चंद्र बोस। 1938 में जब हरिपुरन एसोसिएशन में सुभाष चंद्र बोस के द्वारा ही क्या है कि भाषण देते समय कांग्रेस जो कि अध्यक्ष थे वो उन्होंने हिंदी भाषा के लिए रोमन लिपि की शुरुआत की वकालत की थी, तो इसलिए इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन डी।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको ये बताना है कि भारत के विभाजन के समय ब्रिटिश सरकार ने निम्नलिखित प्रांतों में से कौन सा एक संयुक्त स्वतंत्र अस्तित्व की योजना के साथ आगे किया था। ऑप्शन ए है पंजाब, ऑप्शन बी है आसाम, ऑप्शन सी है बंगाल और ऑप्शन डी है बिहार। तो इसका जो करेक्ट आंसर मिलेगा वो मिलेगा आपको ऑप्शन ए पंजाब। यानी कि भारत का जो विभाजन किया गया था 1947 में, तो ब्रिटिश सरकार का जो विभाजन था जिसके साथ दो स्वतंत्र प्रभुत्व राष्ट्र निकले थे जिसमें पाकिस्तान था, भारत और पाकिस्तान का निर्माण हुआ था। विभाजन में जिलेवार हिंदू या मुस्लिम बहुमत के आधार पर दो प्रांत बंगाल और बांग्लादेश का विभाजन किया गया था। भारत के विभाजन के समय पंजाब एक संयुक्त और स्वतंत्र अस्तित्व की योजना के साथ आगे आया था, इसलिए जिसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन ए यानी कि पंजाब। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला जो क्वेश्चन है इसमें आपको बताना है कि भारत के विखंड के लिए जो बल्कन योजना था वो किसके दिमाग में आया था। यानी कि बल्कन प्लेन, सबसे पहले बताने कि बल्कन जो प्लान था वो किस पर्सन के माइंड में आया था। ऑप्शन ए है डब्ल्यू चर्चिल, ऑप्शन बी है M A Jinnah, option C है लॉर्ड माउंटेन और ऑप्शन बी डी है आपके पास वी वी मेनन मेनॉन। तो इसका जो करेक्ट आंसर मिलेगा वो मिलेगा ऑप्शन सी यानी कि लॉर्ड माउंटबेटन। यानी कि अगर हम बात करते हैं बेल्कन प्लेन में तो वो सबसे पहले किसके दिमाग में आया था, तो वो आया था लॉर्ड माउंट लॉर्ड माउंटबेटन के दिमाग में आया था। इसी योजना से पंजाब और बंगाल के साथ क्या है अलग-अलग प्रांतों को सत्ता के हस्तांतरण की परिकल्पना की गई थी, जिसमें उन्होंने प्रांत के विभाजन के लिए क्या है वोट देने और विकल्प दिया था। इस प्रकार गठित विभाजन इकाइयों के पास भारत या पाकिस्तान में शामिल होने या स्वतंत्र रहने का भी विकल्प था। तो इसीलिए इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन सी यानी कि लॉर्ड माउंटबेटन। आज का जो हमारा लास्ट क्वेश्चन है इसमें आपके पास चार स्टेटमेंट है। इन चार स्टेटमेंट में से बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। तो पहला जो स्टेटमेंट है वो ये है कि जो सरोजिनी नायडू थी वो भारत के यानी कि कांग्रेस के फर्स्ट ह्यूमन प्रेसिडेंट थी। दूसरा स्टेटमेंट कहता है कि जो सी आर दास हैं जब कांग्रेस के अध्यक्ष थे तब वो जेल में थे। तीसरा स्टेटमेंट कहता है कि तीसरा जो स्टेटमेंट है वो क्या कहता है कि एलन ऑक्टेवियन ह्यूम कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे। और चौथा स्टेटमेंट है कि एल्फ्रेड वेब जो कि 1854 में कांग्रेस के अध्यक्ष थे। तो इनमें इन चार स्टेटमेंट में से बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। फ्रेंड्स, आप में से यदि किसी ने 2022 में अगर किसी ने Prelims का पेपर दिया हो तो वहां पे UPSC ने इस टाइप के ऑप्शंस को रिमूव करके एक नया पैटर्न में ऑप्शंस दिया था, जैसे कि आपका था इसमें से बताना है कितने पेयर करेक्ट है। तो आपको हो जाता है इसमें only one pair, only two pair.
ओनली थ्री पेयर और डी हो जाता है आपका all pair are correct, all of the above. तो आप इस पैटर्न से भी बता सकते हैं इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो इसका जो करेक्ट आंसर आपको मिलेगा वो मिलेगा ऑप्शन बी, यानी कि सिर्फ हमारे only two pair are correct. अब देखते हैं सरोजिनी नायडू जो थी वो फर्स्ट ह्यूमन नहीं, वो सेकेंड ह्यूमन प्रेसिडेंट थी कांग्रेस की, कब? तो 1925 में कानपुर में। फिर बात करते हैं फर्स्ट विंग जो एन ए बेसेंट थे वो 1970 कलकत्ता में क्या थे, ए ओ ह्यूम के द्वारा इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना की गई थी 1885 में। अल्फ्रेड वेब जो प्रेसिडेंट थे कांग्रेस के वो कब थे? 1894 में मद्रास में। और सी आर दास एक्टेड थे जो कि प्रेसिडेंट थे इन 1921 में, किसमें? अहमदाबाद सेशन में। तो इसीलिए हमारा सिर्फ सेकंड और फोर्थ स्टेटमेंट क्या है, करेक्ट है, और इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी। तो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का डिस्कशन जिसमें हमने 1999 से लेकर के 220, सॉरी, 200 तक के क्वेश्चंस को डिस्कस किया। नेक्स्ट संडे हम 2022 मतलब टू, 201 से लेकर के 202 तक के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। और स्टार्टिंग में जो मैंने 17 मिनट की जो रिकॉर्ड की थी वो आप जरूर देखना, उससे आपको एक अच्छा खासा गाइडेंस मिल जाएगा Prelims की तैयारी के लिए। तो thanks for watching friends, take care, जय हिंद।